MayGunjan हूँ और आज हम बात करेंगे कबीरदास जी के जीवन-परिचय के बारे में। तो चलिए कबीर संत कबीरदास जी के जीवन-परिचय के बारे में थोड़ा जानते हैं। भारत के महान संत और आध्यात्मिक कवि कबीरदास जी का जन्म 1440 में हुआ था। इस्लाम के अनुसार कबीर का अर्थ है महान होता है। एक बात का कोई साक्ष्य नहीं है कि इनके असली माता-पिता कौन थे, लेकिन ऐसा माना जाता है कि इनका लालन पालन एक गरीब मुसलमान परिवार में हुआ था। इनको नीरू और नीमा के द्वारा वाराणसी के एक छोटे नगर में पाया गया था। वाराणसी के लहरतारा में संत कबीर मठ में एक तालाब है, जहां नीरू और नीमा नामक एक जोड़े ने कबीर को पाया था। एक शांति और सच्ची शिक्षा की महान इमारत है, जहां पूरी दुनिया के संत वास्तविक शिक्षा की खातिर आते हैं। कबीर के माता-पिता बेहद गरीब थे और अनपढ़ थे, लेकिन उन्होंने कबीर को पूरे दिल से स्वीकार किया और खुद के व्यवसाय के बारे में शिक्षित किया। उन्होंने एक सामान्य गृहस्वामी और एक सूफी के संतुलित जीवन को जिया है। ऐसा माना जाता है अपने बचपन में उन्होंने अपनी सारी धार्मिक शिक्षा रामानंद नामक गुरु से ली और एक दिन वो गुरु रामानंद के अच्छे शिष्य के रूप में जाने गए। उन उनके महान कार्य को पढ़ने के लिए अध्येता और विद्यार्थी कबीरदास के घर ठहरते हैं। ये माना जाता है कि उन्होंने अपनी धार्मिक शिक्षा गुरु रामानंद से ली। शुरुआत में रामानंद कबीरदास को अपने शिष्य के रूप में लेना ही लेने को तैयार ही नहीं थे, लेकिन बाद की एक घटना ने रामानंद को कबीर को शिष्य बनाने में अहम भूमिका निभाई। एक बार की बात है, संत कबीर तालाब की सीढ़ी पर लेटे हुए थे और राम राम का मंत्र पढ़ रहे थे। रामानंद भोर में नहाने जा रहे थे और कबीर उनके पैरों के नीचे आ गए। इससे रामानंद को अपनी गलती का एहसास हुआ और वे कबीर को अपने शिष्य के रूप में स्वीकार करने को मजबूर हो गए। ऐसा माना जाता है कि कबीर जी का परिवार आज भी वाराणसी के कबीर चौरा में निवास करता है। हिंदू धर्म इस्लाम के बिना छवि वाले भगवान के साथ व्यक्तिगत व्यक्तिभाव के साथ ही तंत्रवाद जैसा उस समय के प्रचलित धार्मिक स्वभाव के द्वारा कबीरदास के लिए पूर्वग्रह था। कबीरदास पहले भारतीय संत थे जिन्होंने हिंदू और इस्लाम धर्म को सार्वभौमिक रास्ता दिखाकर समन्वित किया, जिसे दोनों धर्म के द्वारा माना गया। कबीर के अनुसार हर जीवन का दो धार्मिक सिद्धांत से रिश्ता है, जीवात्मा और परमात्मा। मोक्ष के बारे में उनका विचार था कि ये इन दो दैवीय सिद्धांतों का एक कारण एक करने की प्रक्रिया है। मतलब मोक्ष जीवात्मा और परमात्मा को एक करने की प्रक्रिया है।
उनकी महान रचना बीजक में कविताओं की भरमार है, जो कबीर के धार्मिकता पर सामान्य विचार को स्पष्ट करता है। कबीर की हिंदी उनके दर्शन की तरह ही सरल और प्राकृत है। वो ईश्वर में एकात्मा, एकात्मता और अनुसरण करते थे। वो हिंदू धर्म के मूर्ति पूजा के घोर विरोधी थे और भक्ति तथा सूफी विचारों में पूरा भरोसा दिखाते थे। कबीर के द्वारा रचित सभी कविताएं और गीत कई सारी भाषाओं में मौजूद है। कबीर और उनके अनुयायियों को उनके काव्यगत धार्मिक भजनों के अनुसार नाम दिया जाता है, जैसे बनस और बोली। विविध रूप में उनके कविताओं को साखी, श्लोक और दोहे कहा जाता है। साखी का अर्थ है परम सत्य को दोहराते और याद करते रहना। इन अभिव्यक्तियों का स्मरण, कार्य करना और विचारमग्न के द्वारा आध्यात्मिक जागृति का एक रास्ता उनके अनुयायियों और कबीर के लिए बना हुआ है। आ, इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में हम बात करेंगे सिद्ध पीठ कबीर चौरा मठ मुलगढ़ी और उसकी परंपरा के बारे में। थोड़ा और जानेंगे अगली वीडियो में कबीरदास संत के बारे में। आज के लिए बस इतना ही।